जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आपकी तैयारी बढ़िया चल रही होगी। और जैसा कि आप सभी को पता है कि SSC GD के एग्जाम चल रहे हैं, तीन दिन में पेपर कराए जा चुके हैं, 10, 11 और 12 जनवरी को। लगभग 12 शिफ्टों में पेपर कंडक्ट हो चुका है। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है जिनके आगे आने वाले शिफ्टों में पेपर है, क्योंकि आज हम लोग क्विक रिवीजन करेंगे जिससे आपको आइडिया लगेगा कि किस टाइप्स के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, डिफिकल्टी लेवल क्या है, किस पोर्शन का वेटेज कितना है। तो जितने भी आपके डाउट्स हैं वो सारे आज क्लियर होंगे और आपका एक क्विक रिवीजन होगा जो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा। पहला देखिए, हम लोग स्टार्ट करेंगे 10 जनवरी की पहले शिफ्ट से। तो पहला क्वेश्चन जो पूछा गया था, विजय हजारे ट्रॉफी 2022 के विजेता कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सौराष्ट्र। हम लोग काफ़ी स्पीड से चलेंगे क्योंकि यहाँ पर 200 से प्लस क्वेश्चंस हम लोग को डिस्कस करने हैं। बाकी जो टॉपिक है उनसे रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट्स मैं आपको अलग वीडियो में बताऊंगा। छोटे-छोटे टॉपिक्स करके आपके चीज़ें कवर करवा दी जाएंगी। अगला क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी नृत्य शैली किस राज्य से संबंधित है? तो ये आंसर सभी को पता होगा, आंध्र प्रदेश से रिलेटेड है कुचिपुड़ी नृत्य। अगला प्रश्न जो पूछा गया था ये जंतु संघ से था कि मोसेस, फेनेरिया और मर्चेंटिया किसके उदाहरण हैं? तो ये ब्रायोफाइट्स जंतु संघ के उदाहरण हैं। ये क्लियर हो गया होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पूछा गया था पहले स्वदेशी विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत को राष्ट्र की सेवा में किसने समर्पित किया था? तो राष्ट्र की सेवा में किसने समर्पित किया था आईएनएस विक्रांत को? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में आईएनएस विक्रांत को इंडियन नेवी को सौंपा है। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि वर्तमान में भारत संविधान में कितने अनुच्छेद और कितनी अनुसूचियां हैं। तो देखिए कुल तो ओरिजिनल जो आप बात करेंगे तो तीन सौ पंचानवे ही अनुच्छेद हैं, लेकिन इनमें कई सारे बीच में संशोधन किए गए हैं जिससे कुल मिलाकर 470 अनुच्छेद हो गए हैं। अगर ओरिजिनलिटी की बात करें तो तीन सौ पंचानवे ही है, लेकिन उनमें पार्ट वन पार्ट टू आप लोग ने देखा होगा सी ए बी सी करके भी उसमें अनुच्छेद कर दिए गए हैं, काफ़ी उसमें कई सारे संशोधन कर दिए गए हैं, तो 470 अनुच्छेद हो गए हैं। शुरुआत में आठ अनुसूचियां थीं, अब जोड़कर बारह अनुसूची कर दी गई हैं। अगला क्वेश्चन, कलिंग युद्ध किसके समकालीन था? तो देखिए ये सभी को पता होगा कि कलिंग युद्ध किसने लड़ा था, ये सम्राट अशोक ने लड़ा था। इसी युद्ध के बाद इन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया था। ये सारी चीज़ें आपको पता होंगी। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आईपीएल 2022 के विजेता कौन है? तो इसके विजेता कौन है? गुजरात टाइटंस। तो जैसे कि आप अनुमान लगा सकते हैं कि आईपीएल 2022 से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो इससे रिलेटेड आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा। जैसे कि ऑरेंज कैप किसको मिली है, पर्पल कैप किसको मिली है, इसका आयोजन कहाँ हुआ था, कौन सा संस्करण था, तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़ के जानी है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और अभी आपको पता भी चलेगा कि क्वेश्चंस काफ़ी सारे रिपीट भी हो रहे हैं, वो आपको आगे देखने को जरूर मिलेगा।
दो हज़ार, सॉरी, दो सौ के नोट के पीछे किसका चित्र अंकित है? तो 200 के नोट के पीछे सांची का स्तूप जो मध्य प्रदेश में स्थित है उसका चित्र अंकित है। अगला प्रश्न है, अगस्त 2022 में उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे चुना गया है? तो देखिए पहले इसके अभी हाल ही में ये बदले गए हैं, इसके ऋषभ पंत हैं। पहले इसके कौन थे? अक्षय कुमार थे, इसके बदल के कर दिया गया है ऋषभ पंत को। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति आपातकाल के दौरान कौन से अनुच्छेद निलंबित नहीं किए जा सकते हैं? तो ये आपको सभी को पता होगा कि अनुच्छेद 20 और 21 नहीं निलंबित किए जा सकते हैं। आगे प्रश्न है, भारत में प्रथम जनगणना कब की गई थी? भारत में प्रथम जनगणना सन 1881 में की गई थी लॉर्ड रिपन द्वारा। तो आप ये इसके अगर जनगणना की बात करें, इसके जनक किसको कहा जाता है? तो लॉर्ड रिपन को जनक कहा जाता है। लेकिन पहले पंचवर्षीय योजना, पहली जनगणना की अगर बात करें तो कब हुई थी? सन 1881 में हुई थी। हालांकि पहले भी 1838 में भी इसकी प्रयास किया गया था जनगणना की, लेकिन पूरा देश की जनगणना नहीं की जा पाई थी। तो करेक्ट आंसर इसका होगा 1881। अगला प्रश्न है, शिवानी पटनायक और कालीचरण पटनायक किस नृत्य शैली से संबंधित हैं? तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा ओडिसी नृत्य से संबंधित हैं। ऐसे प्रश्न देखिए एसएससी में हमेशा से पूछे जा रहे थे, अभी भी पूछे जा रहे हैं। जो फेमस आर्टिस्ट होते हैं उनसे रिलेटेड वाद्य यंत्र हो गया या उनकी नृत्य शैली हो गई, ये क्वेश्चंस लगातार पूछे जा रहे हैं। काला घोड़ा महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया था? तो काला घोड़ा महोत्सव आपका मुंबई में आयोजित किया गया था। देखिए आपको पता चल रहा होगा कि डिफिकल्टी लेवल एकदम मॉडरेट रखी गई है, डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं पूछे जा रहे हैं। ईजिली आप लोग की थोड़ी बहुत भी तैयारी होगी तो आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। अगला पूछा था नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो नीली क्रांति आपकी मत्स्य उत्पादन से संबंधित यानी फिशिंग से रिलेटेड है। अगर बात करें कि क्रांतियों से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, आप यहाँ देखेंगे नीली क्रांति हो गई, पीली क्रांति हो गई, हरित क्रांति हो गई, यहाँ से क्वेश्चंस लगातार पूछे जा रहे हैं, आगे आपको देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है, इंग्लिश चैनल को पार करने वाली प्रथम महिला कौन थी? आरती शाह थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, काफ़ी बार एसएससी में पूछा भी जा चुका है ये क्वेश्चन। भारत के मध्य से गुजरने वाली रेखा कौन सी है? सभी को इसका आंसर पता होगा कि कर्क रेखा भारत के मध्य से गुजरती है। पीला ग्रह के रूप में किसे जाना जाता है? हालांकि आपसे ये ग्रह से सोलर सिस्टम से एक ही क्वेश्चन पूछा था पूरे कुल मिला के बारह शिफ्टों में, आगे पूछ सकता है लेकिन आप इसको थोड़ा सा लाइटली ले सकते हैं। तो पीले ग्रह को बृहस्पति के रूप में जाना जाता है, इसको सैटर्न कहते हैं इंग्लिश में।
प्रथम पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? तो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन इसका कार्यकाल था। और अगर हम बात करें पंचवर्षीय योजना की तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, काफ़ी सारे क्वेश्चंस पंचवर्षीय योजनाओं से पूछे जा रहे हैं। 2011 की जनगणना से भी हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। तो ये दो टॉपिक जरूर करके जाएं, तभी आप लोग एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाएंगे, क्योंकि एक एक दो दो नंबर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। आप लोग ऐसे ही टॉपिक्स क्लियर करेंगे तभी एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन है, पचास रुपये का नोट का रंग कैसा होता है? तो आप देख सकते हैं कि इसका फ्लोरोसेंट ब्लू होता है, सभी को ये पता होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम ओलंपिक का ध्वजवाहक कौन थे? तो ये पूर्णिमा बनर्जी थी जो पहली बार ध्वजवाहक बनी थी ओलंपिक्स में, वो भी इंडिया के लिए। अगला प्रश्न है, 2022 में किसे त्रिपुरा के राज्यसभा सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है? विप्लव कुमार देव हैं, इनको राज्यसभा का सदस्य चुना गया है त्रिपुरा का। आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो ये कुचिपुड़ी है। देखिए क्वेश्चन वापस से रिपीट हो गया है। बैडमिंटन में कितने अंक का खेल होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 21 अंक का बैडमिंटन में खेल होता है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक बात करें तो केरल की है, और सबसे कम साक्षरता दर की बात करेंगे तो वो कहाँ की है? बिहार की है। ये क्वेश्चन आप देखिएगा दो तीन बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है ये वाला क्वेश्चन। अगर बात करेंगे हम लोग कि कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी सबसे ज्यादा साक्षरता दर है, तो वो पुडुचेरी की हो जाएगी। ये आपको बोला गया था कि रिडॉक्स अभिक्रिया का उदाहरण कौन सा है? तो रिडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है? जिसमें दोनों चीज होती है, ऑक्सीडेशन भी होता है और रिडक्शन भी होता है, यानी ऑक्सीकरण भी होता है। तो यहाँ आप देखेंगे कि ऑक्सीजन हट भी रहा है और हाइड्रोजन हट रहा है, ऑक्सीजन जुड़ भी रहा है, तो दोनों चीज हो रही है, तो ये रिडॉक्स रिएक्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वी बालाकृष्णन किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो ये वीणा से संबंधित है। फेमस आर्टिस्ट से रिलेटेड देखिए क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है कि फिफ्थ और सिक्स्थ यानी पांचवी और छठवीं पंचवर्षीय योजना के बीच के समय को क्या कहा, क्या कहा गया था? तो वो रोलिंग प्लान कहा गया था, यानी दो साल का ब्रेक हुआ था सन 1978 से सन उन्नीस सौ अस्सी से अस्सी तक। अगला है, खाना खाने के छिद्र को क्या कहते हैं? जिसे हम लोग भोजन ग्रहण करते हैं या सांस लेते हैं, उस कैविटी को क्या कहते हैं? बकल कैविटी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता जीने का अधिकार किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो ये अनुच्छेद 21 है, और यही है कि आपातकालीन के दौरान यह अनुच्छेद निलंबित नहीं किया जा सकता है।
सिविल सर्विसेज में शामिल होने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ये सत्येंद्रनाथ टैगोर हो जाएंगे। एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा कि जो फर्स्ट रिलेटेड है, देखिए questions काफ़ी पूछे जा रहे हैं, जैसे कि प्रथम ओलंपिक हो गया, प्रथम महिला इंग्लिश चैनल को पार करने वाली पूछ लिया, पहले सिविल सर्विसेज पूछ लिया। तो जो फर्स्ट चीज़ें हैं वो आप छोटा सा टॉपिक है तैयार कर सकते हैं, आपको यूट्यूब में कहीं भी वीडियो मिल जाएगी या मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। तो ये सत्येंद्रनाथ टैगोर हो जाएगा। और अगर आपको SSC GD की तैयारी करनी है या questions लास्ट मोमेंट पे क्विक रिवीजन करना है तो हम लोग एक बुक बनाए हैं ब्रह्मास्त्र, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। वो टेलीग्राम पे जैसे ही अपलोड होगी वहाँ पर आपको मिल जाएगी, आप टेलीग्राम चैनल पे जरूर जुड़ जाइएगा। अगला क्वेश्चन है, शिवरात्रि किस महीने में आता है? तो शिवरात्रि फाल्गुन महीने में आता है, फाल्गुन महीने में ही मनाया जाता है। वर्तमान में कौशल विकास मंत्री कौन है? तो धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, ये हमारे एजुकेशन मिनिस्टर भी हैं, तो इनके पास दो मंत्रालय हैं। अगला क्वेश्चन है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया यानी सीपीआई के अध्यक्ष कौन हैं? <clears throat> सॉरी, तो देखिए ऐसे अध्यक्ष या नियुक्तियों से questions भी पूछे गए हैं, तो नियुक्तियों से और चार पांच टॉपिक आपको मैंने बता दिए हैं, ये आप कवर कर लेंगे तो आप अच्छा स्कोर एग्जाम में कर सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विनोय विश्वम। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली के उपराज्यपाल कौन है? <clears throat> देखिए नियुक्तियों से जैसे मैंने कहा कि आपके सीएम और गवर्नर से questions लगातार पूछे जा रहे हैं। <clears throat> तो दिल्ली के उपराज्यपाल कौन है? विनय कुमार सक्सेना जी हैं। अनुच्छेद सत्रह किससे संबंधित है? तो अस्पृश्यता से अंत से संबंधित है, यानी कि अबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, यानी कि जो छुआछूत है उसको इन्होंने हटा दिया है। भारत के नेपोलियन किसे कहा जाता है? ये सभी को पता होगा, सिंपलेस्ट क्वेश्चन है, तो ये समुद्रगुप्त है। और बात करें तो देखिए बीस questions पूछे गए हैं, जिनमें कि आपसे दो से चार questions ऐसे होंगे जो कोई नहीं कर पाएगा। वो ऐसे questions बनाए जाते हैं कि कोई भी ना कर पाए, बहुत ही कम परसेंट बच्चे उसको अटेम्प्ट कर पाते हैं। तो उसमें आपको चिंता करने की बात नहीं है, ईजी questions पे ध्यान देना है जिस पे आप स्कोर कर सकते हैं। अगला है, भारतीय निर्वाचन आयोग का संबंध किस अनुच्छेद से है? तो अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से रिलेटेड है। अनुच्छेद से ये देखिए काफ़ी सारे questions आपको अभी देखने को मिलेंगे। दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना कब की थी? तो दस अप्रैल अठारह सौ पचहत्तर को की थी। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए हो तो वो टेलीग्राम लिंक से ही जुड़ जाइएगा, आप लोग डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। उन्नीस सौ अस्सी में भारत के जीडीपी में सेवा क्षेत्र का योगदान कितना प्रतिशत था? तो वो था अड़तीस पॉइंट छः परसेंट।
अगला प्रश्न है, भारत में नियमित जनगणना कितने वर्षों के अंतराल पर होती है? तो ये दस वर्षों के अंतराल पर की जाती है। अगला प्रश्न है कि असम के कामाख्या मंदिर में कौन से मेले का आयोजन किया जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा अंबुबाची मेला होता है। असम का बहुत ही प्रख्यात मेला है जो सभी को पता होगा। अगला है कि किस योजना का नाम बदलकर प्रधानमंत्री आवास योजना कर दिया गया है? तो ये इंदिरा गांधी आवास योजना था, इंदिरा आवास योजना, ये किसने चालू किया था? तो ये आपके राजीव गांधी जी थे जिन्होंने इस योजना की शुरुआत की थी। इसका नाम बदलकर प्रधानमंत्री आवास योजना कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है कि सिकंदर ए सानी की उपाधि किसे दी गई थी? तो अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ई कृष्ण अय्यर किस नृत्य शैली से संबंधित हैं? भरतनाट्यम से हैं। Sports and related famous personality देखिए पूछा जा रहा है। संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार 2018 का भरतनाट्यम में किसे दिया गया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा के कल्याण सुंदरम पिल्लई जी को दिया गया था। ये जो संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार है इसको संगीत का रत्न भी कहा जाता है। पुरस्कार भारत रत्न, संगीत का रत्न जैसे कह लीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट अवार्ड होता है संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार। अगला है कि मैग्नीशियम रिबन को हवा में जलाने पर कौन से रंग का पाउडर उत्पन्न होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सफेद रंग का पाउडर उत्पन्न होता है। सिलेंट्रेटा संघ किस संघ का जंतु है? तो देखिए संघ से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो ये सिलेंट्रेटा संघ का जंतु कौन सा होगा? ऑप्शंस दिए थे जिनमें कि हाइड्रा अगर दिया होगा तो हाइड्रा करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहली बार रेडियो प्रसारण कहाँ से हुआ था? तो ये मुंबई से पहली बार रेडियो प्रशासन हुआ था प्रसारण। इंडिया ग्रैंड प्रिक्स 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ था? ये चौथवा संस्करण था जो कि भुवनेश्वर में हुआ था, तो आप लोग याद रखिएगा। मार्च 2022 में इंडिया बॉर्डर पर पायलट स्केल चैलेंज किसने लॉन्च किया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हरदीप सिंह। जो आपकी स्कीम्स और योजनाएँ हैं रिसेंट की, वो भी देखिए रिसेंट हो या पुरानी हो, उनसे क्वेश्चंस लगातार पूछे जा रहे हैं। अगला है कि अंतर्राष्ट्रीय लूसोफोन महोत्सव 2022 का कहाँ मनाया गया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका गोवा में मनाया गया था। उन्नीस सौ तिरासी क्रिकेट वर्ल्ड कप का फाइनल में सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए थे? तो श्रीकांत हैं जिन्होंने सबसे अधिक रन बनाए थे। 2019 वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप की मेजबानी किसने की थी? तो ये कतर में हुआ था। स्वतंत्रता के समय भारत की कितनी जनसंख्या कृषि पर निर्भर थी? तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहत्तर पॉइंट सात परसेंट जो है जनसंख्या कृषि पर निर्भर थी, काफ़ी बड़ी मात्रा है। ये तो अब घटकर काफ़ी कम हो गई है, लेकिन उस समय सभी कृषि पर निर्भर करते थे। तीस परसेंट यानी कि अट्ठाईस परसेंट जनसंख्या समझ लीजिए कि अदर व्यवसाय में, अन्य व्यवसाय में व्यस्त थी।
अगला है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन की विधि किस देश से लिया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आयरलैंड से लिया गया है। ऐसे भी दो तीन क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिले हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ से ली गई है। अगला है कि मोहिनीअट्टम नृत्य शैली से किस राज्य से संबंधित है? मोहिनीअट्टम काफ़ी प्रसिद्ध नृत्य है, कहाँ का? केरल का। संविधान में राज्य की कार्यपालिका शक्ति किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद एक सौ चौवन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला है कि एच टू एस ओ फोर का अन्य नाम क्या है? तो ऑयल ऑफ विट्रॉल भी कहा जाता है इसको, इसको सल्फ्यूरिक एसिड कहते हैं, जिसका अन्य नाम है ऑयल ऑफ विट्रॉल। देखिए केमिस्ट्री से एक क्वेश्चन, फिजिक्स से तो देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन बायो से और केमिस्ट्री से, फिजिक्स से कह लीजिए कि एक एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। निम्नलिखित में से कौन सा फसल रेशेदार फसल नहीं है? यानी कि आपका फाइबर क्रॉप पूछा जा रहा है। तो फाइबर क्रॉप सभी को पता है कि जैसे जूट हो गया, कॉटन हो गया, ये सब आपके रेशेदार फसल हैं। तो जो नहीं है वो आपको ऑप्शन से देख के करना था। तीन तलाक कब हटाया गया था यह आपसे पूछा गया था, तो 22 अगस्त 2017 को तीन तलाक हटाया गया था। अगला है कि रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले चीन ने लगभग कितने वर्षों पहले की थी? तो यहाँ पर आप देखेंगे कि 7000 पहले से ही रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार चीन ने कर लिया था। भारत में काम के बदले भोजन कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो 1977 से ही काम के बदले भोजन प्रदान करने की स्कीम शुरू कर दी गई थी। चूना पत्थर का उपयोग करके, चूना पत्थर का उपयोग कच्चे माल के रूप में कौन करता है? तो देखिए चूना पत्थर का उपयोग सीमेंट बनाने में किया जाता है, तो जाहिर सी बात है सीमेंट फैक्ट्री में इसका उपयोग किया जाता है कच्चे माल के रूप में। अगला है टेक कन्वेंशन, टेक कॉन्क्लेव का उद्घाटन किस केंद्रीय मंत्री ने किया था? तो देखिए अश्विनी वैष्णव जी ने किया था टेक कन्वे टेक कॉन्क्लेव का उद्घाटन। आपको पता ही है कि हमारे रेल मंत्री है और इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री भी इनके पास है। अब बात करते हैं 10 जनवरी तो ओवर हो चुका है, 11 जनवरी के सारे शिफ्टों का क्वेश्चन हम लोग देखने वाले हैं। गुजराती नव वर्ष को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको बेस्तु वर्ष के नाम से भी जाना जाता है। तो कई सारे उत्सव हैं जो हर जगह हर राज्य में अलग-अलग नाम से जाने जाते हैं। वो एक छोटा सा टॉपिक है, वो भी आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, आप इसको जरूर पढ़ लीजिएगा क्योंकि आगे शिफ्ट में आपको जरूर देखने को मिलेगा। कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र क्या है? सी ए सी ओ थ्री है। केमिकल कंपाउंड और जो इंपॉर्टेंट नाम है वो भी आपको करके जाना है केमिस्ट्री में, एक सवाल अगर आपको सही करना हो तो। अगला है कि फीफा वर्ल्ड कप कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये कतर में किया गया था।
जैसे कि इम्पॉर्टेंट जो वेन्यू है स्पोर्ट्स के, वो भी आपको करके जाना है, क्योंकि ये छोटा सा भी टॉपिक है और आप रिसेंट का ज़रूर करके जाएं, पुराना आप छोड़ दीजिए, लेकिन 2022 में जितने भी इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स हुए हैं, फीफा हो गया, ओलंपिक्स भी ले लीजिए, एक साल का पीछे का भी ले सकते हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स हुए हैं, जैसे कि जो खेलो यंग यूथ खेलो गेम्स इंडिया के हुए हैं, कोई भी गेम नेशनल गेम्स हुए हैं, एशियन गेम्स हुए हैं, वो सारे आपको ज़रूर याद करके जाने हैं कहाँ हुए हैं। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? देखिए गांधी इरविन समझौता आपके सेकंड जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी उसके बाद ही हुआ था, यानी 5 मार्च 1931 में गांधी इरविन समझौता हुआ था। भारत के शिक्षा मंत्री कौन हैं? अभी देखिए इनके बारे में चर्चा हुई थी, धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, कौशल विकास मंत्रालय भी इनके पास है। मोहन बेगान ग्राउंड स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? कलकत्ता में स्थित है, सभी को ये आंसर पता होना चाहिए, इजी क्वेश्चन है। देखिए उन्नीस सौ बानवे में पद्म भूषण और 2003 में पद्म विभूषण के सबसे कम उम्र के प्राप्तकर्ता कौन है? तो देखिए सोनल मान सिंह है, ये भरतनाट्यम और ओडिसी की बहुत ही अच्छी प्रतिपादक हैं। इनको समझ लीजिए पद्म भूषण और पद्म विभूषण दोनों ही पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राइबोफ्लोविन। अक्टूबर 2022 में मेघालय के राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा बी डी मिश्रा को चुना गया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं राज्यपाल और सीएम से क्वेश्चन लगातार पूछे जा रहे हैं। संत श्रीमंत शंकर देव किस शास्त्रीय नृत्य शैली के जनक हैं? तो शंकर देव, ये आपको पता होगा कि सत्रिया नृत्य के बहुत ही प्रसिद्ध ये नृत्यांगना है और कह लीजिए कि ये इसके जनक भी हैं। अगला है कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में मेगस्थनीज किसके राजदूत थे? यानी कि चंद्रगुप्त के दरबार में मेगस्थनीज को किसने भेजा था? तो वो सेल्यूकस निकेटर हैं जो राजदूत बनाकर इन्होंने भेजा था इनके दरबार में। राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया कौन से देश से ली गई है? यानी प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट किस देश से लिया गया है? यूएसए से लिया गया है। अगला है मधुमक्खी पालन के लिए विकास के लिए कौन सी केंद्रीय योजना संबंधित है? तो एक योजना है एन बी एच एम, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, national bee keeping and honey mission. Okay, ये स्टार्टिंग में आ गया है, इसको ले जाना पड़ेगा थोड़ा सा नीचे। 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश का लिंग अनुपात सर्वाधिक है? तो देखिए लिंग अनुपात सर्वाधिक किसका है? पुडुचेरी का है। और लिंग अनुपात की बात करें तो केरल की लिंग अनुपात भी सबसे अधिक है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है संविधान का अंतिम अनुच्छेद कौन सा है? तो मैंने आपको बताया है कि तीन सौ पंचानवे ही है, कई सारे संशोधन करके इनमें अनुच्छेद बढ़ा दिए गए हैं।
पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो पहली पंचवर्षीय योजना देखिए आपसे पूछी जा रही है, ये सभी को पता होगा, उन्नीस सौ इक्यावन में पंचवर्षीय योजनाओं की शुरुआत की गई थी। अगला क्वेश्चन है, चीनी उद्योग के लिए कच्चा माल किससे प्राप्त होता है? तो चीनी सभी को पता है कि गन्ने से बनती है। उस हवा का क्या नाम है जो गर्मियों में 110 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तथा सर्दियों में 180 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती है? तो इसको जेट स्ट्रीम कहते हैं, बहुत ही तेज हवाएं होती हैं ये। एस एम चिन्नास्वामी स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो ये बेंगलुरु में स्थित है। स्टेडियम से देखिए क्वेश्चंस काफ़ी पूछे गए हैं, मैंने नोटिस किया है, तो आप लोग स्टेडियम का जरूर कर लीजिएगा। लक्ष्य सेन किस खेल से संबंधित हैं? तो ये बैडमिंटन से संबंधित है। इन्होंने अब भारत देश का कई बार नाम रोशन किया है स्वर्ण पदक जीतकर। अनुच्छेद दो सौ तिरालीस सी किससे संबंधित है? तो पंचायती राज के संगठन से ये संबंधित है। भारत का कुल क्षेत्रफल विश्व के भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? तो ये 2.4% ही है पूरे विश्व के भौगोलिक क्षेत्र का। जल जीवन मिशन की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? 15 अगस्त 2019 को की गई थी। अब यहाँ पर आप देख लीजिए योजनाओं से मिशन से क्वेश्चंस पुराने हो नए हो पूछे जा रहे हैं। संविधान में मौलिक अधिकार कौन से भाग में है? तो ये भाग तीन में है। अगला क्वेश्चन है कि लॉर्ड डलहौजी द्वारा हड़प नीति के तहत झांसी का विलय कब किया गया था? तो झांसी पर कब्जा कर लिया था अंग्रेजों ने सन अठारह सौ तिरपन में ही। तभी ये आप क्रांति जो आप देखे होंगे इसी वजह से सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। कन्नौज के शासक हर्षवर्धन के दरबारी कवि कौन थे? तो बना भट्ट थे, ये सभी को पता होना चाहिए, काफी सरल प्रश्न है। गोबर गैस किस प्रकार का खाद है? ये जैविक खाद है। स्वतंत्रता से पहले भारत में कौन सा उद्योग विकसित था? तो देखिए स्वतंत्रता से पहले काफ़ी सारे उद्योग थे, जैसे सूती कपड़ा का निर्यात आयात था, निर्यात ही था, आयात तो था नहीं। अगला आप कह सकते हैं कि लौह अयस्क का निर्यात था। यहाँ पर जो आप मसाले देखते हैं यहाँ से मसाले भी जाते थे, तो कई प्रकार के थे, वो आपको ऑप्शन से करना था। छत्तीसगढ़ विधानसभा के अध्यक्ष कौन हैं? नियुक्तियों से देखिए क्वेश्चंस बहुत सारे बने हैं इस बार। तो चरणदास महंत हैं जो छत्तीसगढ़ विधानसभा के अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं, यानी कि स्पीकर। जून 2022 में राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये दिनकर गुप्ता जी को नियुक्त किया गया है। प्रशांत महासागर तथा अटलांटिक महासागर को कौन जोड़ता है? तो ये आपकी पनामा नहर है जो प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को आपस में जोड़ती है।
बुलिमिया रोग किससे संबंधित है? ये एक ईटिंग डिसऑर्डर है, बुलिमिया रोग। उत्तर भारत में भगवान गणेश और लक्ष्मी की पूजा किस पर्व पर की जाती है? ये तो करेक्ट आंसर सबको ही पता होगा, दिवाली हो जाएगा। भारत में बेरोजगारी का आंकड़ा कौन सा संगठन जारी करता है? तो ये एनएसएसओ करता है, यानी राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन, जो भारत में बेरोजगारी दर होती है इनका आंकड़ा जो है ये जारी करता है। किस धातु पर हवा के संपर्क में आने पर हरा रंग उत्पन्न होता है? तो कॉपर है, यह हवा के संपर्क में आने पर इसका रंग हरा हो जाता है। जब हरा रंग इलेक्ट्रोलिसिस पर हरा रंग की परत ये जमा कर लेता है कॉपर पर। सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो एसिटिक अम्ल है जो सिरके में पाया जाता है। बांग्लादेश में बैंकिंग सेवा की स्थापना किसने की थी? तो मोहम्मद यूनिस हो जाएंगे, इनको नोबेल पीस पुरस्कार, नोबेल पीस प्राइज भी दिया गया है। शुंग वंश की स्थापना किसने की थी? तो पुष्यमित्र शुंग हैं। ये क्वेश्चन दो बार ही इसी बार के पेपर में ही पूछा जा चुका है। विटामिन सी क्या है? विटामिन सी एक एंटीऑक्सीडेंट है। वर्तमान में आईएमएफ के निदेशक कौन है? कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम है, जो इंडियन मॉनेटरी फंड के निदेशक हैं। राष्ट्रमंडल खेलों का प्रारंभ कब हुआ था? सन 1930 में हुआ था। और गाइस अगर आपको दिक्कत आ रही हो तो अगर आप सिंपलर वे में पढ़ना चाहते हैं, टॉपिक्स ढूंढ ढूंढ के पढ़ने में आपको प्रॉब्लम होती है, तो हमारे ब्रह्मास्त्र को जरूर देखिएगा, वहाँ से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस जरूर फंसेंगे आपके, तो वो बुक आप लोग जरूर कंसिडर करिएगा मेरे कहने पर। अगला है, ग्रीडा नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो ग्रीडा नृत्य मध्य प्रदेश से संबंधित है। त्रिशूरपुरम उत्सव कहाँ मनाया जाता है? त्रिशूरपुरम उत्सव केरला, केरला का बहुत ही प्रसिद्ध उत्सव है। शतरंज के पंक्तियों को क्या कहा जाता है? तो देखिए शतरंज के पंक्तियां जो होती हैं, जो हॉरिजॉन्टल होती हैं उनको फाइल कहते हैं, और जो वर्टिकल होती हैं उनको रैंक कहते हैं। तो दो ही पंक्तियां होती हैं, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। अगला है, अठारह सौ सत्तावन में पहला भारतीय विश्वविद्यालय कहाँ खोला गया था? तो ये कोलकाता में खोला गया था। भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं, पहले दस थे, फिर संशोधन करके इसमें ग्यारह मौलिक कर्तव्य हमारे इस समय हैं। तीन अक्टूबर दो हज़ार बाईस में जम्मू कश्मीर में अपनी तीन दिवसीय यात्रा किसने की थी? तो वो हमारे अमित शाह जी हैं, होम मिनिस्टर, गृह मंत्रालय। मानसून के ठीक पहले बांग्ला पश्चिम बंगाल में आने वाली आंधी तूफान को क्या कहते हैं? और इनकी वजह से यहाँ पर मानसून के अलावा भी बहुत सारी वर्षा होती है, तो उनको काल वैसाखी कहते हैं। दक्षिण एशियाई खेल परिषद का गठन कब हुआ था? तो सन उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था। जितने भी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका आप लोग जब गठन हुआ था इनका ईयर जरूर याद कर लीजिएगा। कुछ ही हैं मतलब उनका आप लोग याद कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर तीन चार सवाल मैंने देखा है कि पूछा गया है, तो आप उनको स्किप नहीं कर सकते अगर आपकी शिफ्ट में पूछ लिया तो।
भारत में किस उम्र से कम के व्यक्ति को श्रमिक नहीं माना जाता है? तो चौदह साल के जो बच्चे होते हैं उनसे कम उम्र के बच्चों को श्रमिक नहीं माना जाता है और उनको काम पे रखने के लिए दंडनीय अपराध भी है जो रखेगा। 2018 के एशियन गेम्स कहाँ आयोजित हुए थे? तो ये जकार्ता इंडोनेशिया में इसका आयोजन हुआ था। गोल्फ नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो गोल्फ जो नृत्य है गोल्फ, ये गोवा का बहुत ही लोकप्रिय नृत्य है। आवर्त सारणी के परमाणु क्रमांक 33 पर कौन सा तत्व है? तो देखिए परमाणु क्रमांक 33 जो होता है वो आर्सेनिक का होता है। नीति आयोग के अध्यक्ष के रूप में कौन चुना गया है? तो वो श्री सुमन बेरी जी चुनी गई हैं। आरबीसीज का आकार कैसा होता है? इसका डिस्क का आकार होता है, यानी पेरिफेरल होता है, यानी कि बाहरी जो परत होती है उनमें ये थोड़ा सा पतला होता है, बीच में थोड़ा सा मोटा होता है, इसकी डिस्क टाइप की डिजाइन होती है, आकार होता है। अब हम चलते हैं 12 जनवरी की सारे शिफ्टों की तरफ। काफ़ी सारे questions कवर कर दिए गए हैं, अब आपको अच्छे से आइडिया लग गया होगा कि कैसे questions पूछे जा रहे हैं। सत्रिया नृत्य किस राज्य से संबंधित है? देखिए सत्रिया का जनक भी पूछा गया था, यहाँ पर राज्य भी पूछ लिया है, तो ये असम, सत्रिया नृत्य असम से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है? बिहार है, जिसकी साक्षरता दर केवल तिरसठ पॉइंट बयासी परसेंट है। अब अगर बात करेंगे कि केरला की कितनी है, तो केरला की आप देखेंगे 93% के लगभग केरला की साक्षरता दर है। निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी क्रिकेट से संबंधित नहीं है? तो ऑप्शन में सानिया मिर्जा था, ये टेनिस प्लेयर है, तो करेक्ट आंसर सानिया मिर्जा हो जाना चाहिए। स्टार्टअप इंडिया किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो ये वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत आता है स्टार्टअप इंडिया मंत्रालय। अगस्त 2022 में वैज्ञानिक व औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी CIR की प्रथम महिला निदेशक कौन चुनी गई हैं? ये CISR की पहली महिला अध्यक्ष चुनी गई हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो ये कौन है? नल्ला थम्बी कलाई सिविली। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है, उम्मीद है कि ये कई शिफ्ट में, आगे शिफ्ट में भी रिपीट हो सकता है। 2022 में शिवसेना के सदस्य महाराष्ट्र के कौन बने हैं? तो देखिए राज्यसभा सदस्य महाराष्ट्र के कौन बने हैं? वो संजय राउत हैं। सागा दावा उत्सव किस राज्य से संबंधित है? तो ये सिक्किम से संबंधित है। काफ़ी बार ये क्वेश्चन देखने को मिला है एसएससी के एग्जाम्स में। सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है? वो अपने भारत का ही, सभी को पता होगा। अगला प्रश्न है, स्वदेशी आंदोलन का सबसे बड़ा प्रभाव किस राज्य पर पड़ा था? तो जो स्वदेशी आंदोलन हुआ था सबसे ज़्यादा प्रभाव बंगाल पर ही इसका असर देखने को मिला था। शोभना नारायण किस नृत्य से संबंधित है? जो शोभना नारायण देखिए कथक से संबंधित हैं और लगातार questions देखिए फेमस आर्टिस्ट से पूछा जा रहा है। हमारी जो रामबाण बुक बनेगी उनमें ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा जो पूछे जा रहे हैं फोकस किया जाएगा, और अगर आप कहेंगे तो इसमें प्रीवियस ईयर जो पूछे गए हैं वो भी इंक्लूड कर दिया जाएगा।
छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? ये गुजरात में आयोजन किया गया था छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पूछा गया था तो ये योगी आदित्यनाथ जी हैं। तो सारे राज्यों का आप लोग मुख्यमंत्री और गवर्नर याद कर लीजिएगा। त्रिपुरा किस देश से तीन तरफ से घिरा हुआ है? तो देखिए त्रिपुरा बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा हुआ है। अनुच्छेद सत्रह फिर से रिपीट हो चुका है, यानी छुआछूत को, छुआछूत का अंत किया गया था इस अनुच्छेद के तहत। मीराबाई चानू किस राज्य से संबंधित हैं? मीराबाई चानू बहुत ही प्रसिद्ध हैं, सभी को पता है, स्पोर्ट्समैन है, ये मणिपुर से संबंधित हैं। उत्सव का उत्सव किसे कहा जाता है? तो ये नागालैंड का हॉर्नबिल त्यौहार है, इसको उत्सव का उत्सव भी कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा फेमस है, कई बार पूछा जा चुका है। अंग्रेजों ने अवध पर कब कब्जा किया था? देखिए पहले झांसी पूछा गया था, तीन साल बाद ही अंग्रेजों ने अवध पर कब्जा कर लिया था सन अठारह सौ छप्पन में। निशा गांधी पुरस्कार किस राज्य सरकार द्वारा दिया जाता है? देखिए केरल सरकार द्वारा दिया जाता है। ये एक पर्यटन के लिए पुरस्कार जो होता है, पर्यटन मंत्रालय देता है ये पुरस्कार, निशा गांधी पुरस्कार। दस मंडल और एक हज़ार अट्ठाईस सूत्र किस वेद में है? यहाँ के ऋग्वेद में पाए जाते हैं। युवजना श्रमिक रैतु कांग्रेस पार्टी के लाइफ टाइम अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये कौन है? Y E S Jagan Mohan Reddy. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन है, इनको कांग्रेस पार्टी का लाइफ टाइम अध्यक्ष बनाया गया है। सर्वाधिक बारिश मेघालय की किस पहाड़ी पर होती है? तो खासी पहाड़ी है जहां पर सर्वाधिक बारिश होती है। मौसिन राम आपने सुना होगा कि सबसे अधिक बारिश मेघालय में ही होती है। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? तेज और अधिक समावेशी विकास ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था। अलामेरल वल्ली किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं? तो अलारमेल वल्ली भरतनाट्यम की बहुत ही बड़ी प्रतिपादक हैं। कौन सा कोशिकांग केवल पादप कोशिका में होता है? यानी कोशिका भित्ति होती है जो प्लांट सेल में पाई जाती है, जिसको सेल वॉल कहते हैं, ह्यूमन सेल में नहीं पाया जाता है कोशिका भित्ति। रबी और खरीफ दोनों ऋतुओं में पाए जाने वाली तिलहन फसल कौन सी है? तो वो अरंडी है, जिसको कैस्टर सीड कहते हैं। स्फेलेराइट किसका अयस्क है? तो जो स्फेलेराइट होता है ये जिंक का एक अयस्क है। सितंबर में कौन सा फसल उत्सव मनाया जाता है? तो केरल का जो ओणम उत्सव है ये सितंबर में ही मनाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओणम केरल का बहुत ही प्रसिद्ध उत्सव है। किस रेट पर अन्य बैंक आरबीआई से ऋण लेते हैं? तो देखिए रेपो रेट होता है जिससे आरबीआई ऋण देता है अन्य बैंकों को, और अगर आरबीआई को ऋण खुद लेना होता है अदर बैंकों से तो वो रिवर्स रेपो रेट पे लेता है। कालबेलिया किस राज्य का नृत्य है? तो ये राजस्थान का कालबेलिया बहुत ही प्रसिद्ध लोक नृत्य है। प्रथम पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? क्वेश्चन देखिए, प्रथम पंचवर्षीय वाला काफी बार रिपीट हो चुका है इन्हीं बारह शिफ्टों में ही। तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ छप्पन तक इसका कार्यकाल था। मनरेगा अधिनियम कब पारित किया गया था? दो हज़ार पाँच में मनरेगा अधिनियम पारित किया गया था, जिसके तहत सौ वर्ष सौ दिन का रोजगार प्रदान किया जाता है। भारतीय महिला अंडर नाइनटीन क्रिकेट टीम की कोच कौन है? तो ये नोसिन अल खादिर हैं। ये पुरानी इंडियन टीम की प्लेयर भी रह चुकी हैं। लखनऊ पैक्ट समझौता कब हस्ताक्षर किया गया था? तो लखनऊ पैक्ट का समझौता कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में हुआ था सन उन्नीस सौ सोलह में। मौलिक अधिकार लागू होने के समय प्रधानमंत्री कौन थे? तो वो इंदिरा गांधी थी। मौलिक कर्तव्य जब हुआ था लागू तब ये प्रधानमंत्री थी। थिरुवियारू महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? ये तमिलनाडु का महोत्सव है। केंद्र के नए राज्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो संजय मल्होत्रा है, जिन्हें केंद्र के नए राज्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। पवनों का देश किसे कहा गया है? यानी कि जो पवन चलती हैं, पवनों का देश किसे कहा गया है? वो डेनमार्क को कहा गया है। वर्तमान में भारत के महान्यायवादी कौन है? आर वेंकट रमनी है, जो वर्तमान के महान्यायवादी हैं। और क्या पूछा जाएगा तो सभी को पता है गिरीश चंद्र मुर्मू है। अगला है कि बीसीसीआई का पूर्ण रूप क्या है? तो board of control for cricket in India. हरित क्रांति किससे संबंधित है? तो खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है हरित क्रांति। हरित क्रांति के भारत जनक पूछा जाएगा तो एम एस स्वामीनाथन। समानता के अधिकार में कुल कितने अनुच्छेद हैं? पांच अनुच्छेद हैं, जो अनुच्छेद चौदह से लेकर अट्ठारह तक हैं। एक भारतीय शहर की पहली पूर्ण जनगणना वर्ष 1830 में किसके काल में हुई थी? तो हेनरी बॉल्टर के हुई थी, जो कि 1830 में हुई थी। ये सिर्फ शहर की जनगणना हुई थी। अगर बात करेंगे कि पूर्ण जनगणना कब हुई थी तो अठारह सौ इक्यासी में। यूपीएससी संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो ये चौदहवें भाग में वर्णित है यूपीएससी। रॉ के सचिव कौन है? तो सामंत कुमार गोयल जी हैं, जो रॉ के सचिव हैं। न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना कब हुई थी? 2014 में हुई थी। रूसा का पूर्ण रूप क्या है? तो ये राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। लोसांग उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? यह भी सिक्किम का बहुत ही प्रसिद्ध उत्सव है, सागा दावा और लोसांग। अब यहाँ पर बात होती है तेरह जनवरी के सारे शिफ्टों की, बारह कंप्लीट हो गया है। तेरह, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल।
पूछा गया था तेरहवें शिफ्ट में, वो तेरह जनवरी की पहले शिफ्ट में उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो उत्तर प्रदेश का चीफ मिनिस्टर पूछा गया था। अब यहाँ पर राज्यपाल पूछा गया है, गवर्नर, वो कौन है? आनंदीबेन पटेल हो जाएंगी। दूसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? पंचवर्षीय योजना की सारी अवधि याद कर लीजिएगा। दूसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि थी अठारह सौ छप्पन से इकसठ। मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन थे? तो देखिए दोबारा ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, मौर्य वंश नहीं, ये नहीं रिपीट हुआ है, सॉरी। मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन थे? तो बृहद्रथ थे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई थी? 1927 में हुई थी। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? तो बिहार हो जाएगा। देखिए दोबारा क्वेश्चन रिपीट हो चुका है और क्वेश्चन का लेवल काफ़ी लो है, आप लोग इजीली कर लेंगे। अगर आपने ऊपर ऊपर भी जनगणना के क्वेश्चंस पढ़े हुए हैं तो आप इजीली कर लेंगे। 1950 में संविधान लागू होते समय क्या शामिल नहीं हुआ था? देखिए मौलिक कर्तव्य शामिल नहीं हुआ था। उन ये उन्नीस सौ सॉरी ये बयालीसवें संशोधन के बाद मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए थे। कुद नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो कुद नृत्य जम्मू और कश्मीर से संबंधित है। बस्तर का विद्रोह कब हुआ था? बस्तर का विद्रोह सन 1910 में हुआ था। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? सुप्रीम कोर्ट की स्थापना सन 1937 में की गई थी। स्थिरता के साथ विकास कौन सी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था? ये चौथी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था। कौन से अभिनेता 2022 में पश्चिम बंगाल के लोकसभा सदस्य बने हैं? तो शत्रुघ्न सिन्हा करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में माइक्रो फाइनेंस को कौन नियंत्रित करता है? तो ये आरबीआई, सभी को पता होगा, काफी सिंपल क्वेश्चन है। हरित क्रांति सर्वप्रथम किस देश में प्रारंभ हुई थी? तो ये मेक्सिको में सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी और इसके जनक नॉर्मन बोरलाग को माना जाता है। बास्केटबॉल नेट की ऊंचाई कितनी होती है? तो ये 10 फीट होती है, यानी कि 3 मीटर लगभग। वर्तमान में दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? ये सभी को पता होगा, अरविंद केजरीवाल हैं। सीबीएसई के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये निधि छिब्बर हैं। पहले कौन थे ये आपको बताना है, ये मनोज सोनी जी थे, विनीत जोशी थे। और इस सीबीएसई के अध्यक्ष विनीत जोशी थे। यूपीएससी का मैंने आपको बता दिया था अध्यक्ष। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत वह पुरुष और महिला की साक्षरता दर कितनी है? तो दोनों का एवरेज निकालेंगे तो बयासी पॉइंट चौदह परसेंट है, काफ़ी अच्छी बात है। अगला है, शुंग वंश के संस्थापक कौन थे? सॉरी, शुंग वंश के संस्थापक नहीं पूछा है, शुंग वंश के अंतिम संस्थापक पूछा है। शुंग वंश के अंतिम करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। शुंग वंश के संस्थापक पूछा है आपसे, तो ये पुष्यमित्र शुंग ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसमें कोई बदलाव मत करिएगा, मुझे माफ करिएगा। अगला क्वेश्चन है, न्यायपालिका किस देश से संविधान से लिया गया है? तो जो न्यायपालिका है वो इंग्लैंड के संविधान से लिया गया है। सोनल मानसिंह किस नृत्य से संबंधित हैं? ये भरतनाट्यम और उड़ीसी से संबंधित है। सागरमाला परियोजना किससे संबंधित है? तो सागरमाला परियोजना भारत के बंदरगाहों से संबंधित है। अटल पेंशन योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो अटल पेंशन योजना की शुरुआत 9 मई 2015 में की गई थी। सोडियम को किसमें रखा जाता है? तो सोडियम को केरोसिन में रखा जाता है। दूसरी पंचवर्षीय योजना में औद्योगिक नीति संकल्प 1956 में इंडस्ट्री को कितने भागों में बांटा गया था? तो वो तीन भागों में बांटा गया था। भारतीय संविधान में संवाद किस देश से लिया गया था? संघवाद किस देश से लिया गया था? संघवाद भारत के संविधान में कनाडा से लिया गया है। ईडन गार्डन स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो कोलकाता में स्थित है। देखिए काफी सारे प्रश्न स्टेडियम से पूछे गए हैं, आगे भी शिफ्टों में जरूर पूछे जाएंगे। भोपाल झील का निर्माण किस शताब्दी में हुआ था? तो इसका निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी में किया गया था। किस अधिनियम के तहत बिना लाइसेंस हथियार रखना व व्यापार करना दंडनीय अपराध है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारतीय सशस्त्र अधिनियम 1878 के तहत जो भी रखेगा हथियार बिना लाइसेंस के उसे दंड दिया जाएगा। हिंदी भाषा में बाल साहित्य पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया था? तो देखिए कई भाषाओं में दिया जाता है बाल साहित्य पुरस्कार, हिंदी भाषा में पूछा गया था तो समा शर्मा हो जाएगा करेक्ट आंसर। चौधरी अजीत सिंह जिनका 2021 में निधन हुआ था, वह किस पार्टी के संस्थापक थे? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका राष्ट्रीय लोकदल के संस्थापक थे ये। 2019 में साउथ एशियन गेम्स का आयोजन कहाँ हुआ था? करेक्ट आंसर हो जाएगा नेपाल में हुआ था। बुद्ध चरित की रचना किस कवि द्वारा की गई थी? करेक्ट आंसर हो जाएगा अश्वघोष द्वारा की गई थी। आपसे देखिए सूत्र पूछा गया था अल्केन का, तो अल्केन का आपको पता है C N H two N plus two हो जाएगा। अगला प्रश्न है मौलिक कर्तव्य कब जोड़ा गया था? तो 1976 को बयालीसवें संशोधन के दौरान इसको जोड़ा गया था। संघ, राज्य और समवर्ती सूची किस अनुसूची में शामिल है? तो ये सातवीं अनुसूची में शामिल है। चांगलो नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो नृत्य और उत्सव काफी ज्यादा पूछा जा रहा है, तो ये जो टॉपिक जरूर कर लीजिएगा, तो ये नागालैंड हो जाएगा। खर्ची पूजा किस राज्य से संबंधित है? खर्ची पूजा त्रिपुरा से संबंधित है। अगला प्रश्न है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय किसके पास है? तो पशुपति कुमार पारस जी के पास है।
अगला क्वेश्चन है कि लाल बाल पाल का पूरा नाम क्या है? तो लाल का मतलब है लाला लाजपत राय, बाल का मतलब है बाल गंगाधर तिलक और पाल का मतलब है बिपिन चंद्र पाल। स्टार्टअप इंडिया योजना कब लॉन्च की गई थी? स्टार्टअप इंडिया 16 जनवरी 2016 को लॉन्च करी गई थी। तो गाइज ये कुछ क्वेश्चंस थे जो आज मैंने आपसे डिस्कस किए हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि हम ऐसे ही मेहनत करते हुए आप लोग के लिए अच्छे अच्छे कंटेंट बना सकें। तो आपको उम्मीद करता हूँ कि आपका एग्जाम अच्छा होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।